हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस समय की सबसे बड़ी खबर से मैं आपको अपडेट कराना चाहूंगा। इस समय की सबसे बड़ी खबर तो यह है कि मायावती जी ने मोदी को आखिरी चेतावनी दे दी है। जी हां दोस्तों, आज मोदी सरकार पर फिर से मायावती जी ने बहुत बड़ा हमला बोला। दरअसल मोदी सरकार नींद में है इस समय। याद करिए दोस्तों, मोदी सरकार ने कुछ दिनों पहले कर्पूरी ठाकुर साहब को भारत रत्न से नवाजने का ऐलान किया। कुछ दिन बीत गया, सब शांत हो गए और उसके बाद फिर से ऐलान हुआ कि अब आडवाणी जी को भारत रत्न मिलेगा। इसके बाद तो हद ही हो गई। इसके बाद तीन नाम एक साथ ऐलान कर दिए गए। कहा गया एम एस स्वामीनाथन श्वेत क्रांति के जनक, साथ ही साथ चौधरी चरण सिंह किसान नेता, इसके अलावा पीवी नरसिम्हा राव साहब को भी भारत रत्न मिलेगा। लेकिन एक नाम जो मोदी सरकार ने छोड़ दिया, इसको लेकर मायावती जी बेहद नाराज हैं। मायावती जी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर सीधा आग्रह किया और कहा कि यह आखिरी चेतावनी है, अब मान्यवर जी को भी भारत रत्न मिल जाना चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा मायावती जी ने मोदी सरकार के श्वेत पत्र को लेकर भी हमला बोला। क्या कुछ कहा है आज मैं आपको विस्तार से बताऊंगा। लोगों ने किस तरीके से मायावती जी का समर्थन किया है वो भी मैं आपको दोस्तों बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले खबर क्या है? खबर यह है कि जिस तरीके से तमाम हस्तियों को मोदी सरकार भारत रत्न दे रही है, मायावती जी उससे दुखी नहीं है। मायावती जी स्वागत कर रही हैं इस कदम का, लेकिन यह भी कह रही हैं कि अब वक्त आ गया है कि मान्यवर जी को भी भारत रत्न मिल जाना चाहिए। क्या कहा है, क्या बयान दिया दोस्तों, मैं आपको बताता हूं। वर्तमान बीजेपी सरकार द्वारा जिन भी हस्तियों को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है उनका स्वागत है, लेकिन इस मामले में खासकर दलित हस्तियों का तिरस्कार, उपेक्षा करना कतई उचित नहीं है। सरकार इस पर भी ध्यान दे। आगे कहती हैं, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर को लंबे इंतजार के बाद श्री बीपी सिंह की सरकार द्वारा भारत रत्न की उपाधि से नवाजा गया था। इसके बाद दलित और उपेक्षितों के मसीहा मान्यवर श्री कांशीराम जी का इनके हितों में किया गया संघर्ष कोई कम नहीं, उन्हें भी भारत रत्न से सम्मानित किया जाना चाहिए। तो दोस्तों, ये बहुत बड़ा सवाल है कि आखिर मोदी सरकार जब तमाम लोगों को भारत रत्न दे रही है, कर्पूरी ठाकुर को दे रही है, पीवी नरसिम्हा राव को दे रही है, आडवाणी तक को दे रही है, तो मान्यवर जी को आखिर भारत रत्न क्यों नहीं दे रही है? और यही सवाल खड़े कर रही हैं बीएसपी सुप्रीमो। इस समय दोस्तों बहुत सारे लोगों ने रिएक्शन भी अपने अपने दिए हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं। दोस्तों, पत्रकार अजीत अंजुम जी ने लिखा है, दलित चेतना के लिए जितना काम कांशीराम ने किया उस हिसाब से उन्हें भी भारत रत्न जरूर मिलना चाहिए। इस पर परवेज अहमद लिखते हैं, कांशीराम जी को फिलहाल भारत रत्न नहीं मिलेगा। आप लखनऊ होते सर तो आपकी इजाजत से ही आपसे विस्तार से चर्चा कर लेता। तो ये परवेज साहब कह रहे हैं कि मोदी सरकार मान्यवर जी को भारत रत्न नहीं देगी। नदीम साहब ने क्या लिखा? नदीम साहब ने लिखा, भारत रत्न की बिसात पर मायावती का भी दांव, बोली दलितों और उपेक्षितों के लिए कांशीराम का संघर्ष कम नहीं, फिर उन्हें भारत रत्न क्यों नहीं दिया गया अब तक? दोस्तों ये बहुत बड़ा सवाल है। क्या ये जो सरकारें हैं ये दलित विरोधी हैं, चाहे कांग्रेस हो चाहे भारतीय जनता पार्टी हो? क्योंकि मायावती जी लगातार लगातार चाहे कांग्रेस हो चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, दोनों को घेर रही हैं। आपको याद दिला दूं, कांग्रेस ने जहां मोदी सरकार के 10 साल के शासन के मौके पर ब्लैक पत्र जारी किया, वहीं पर मोदी सरकार ने यूपीए के 10 साल के शासन के बाद श्वेत पत्र जारी किया। और जिस तरीके से मोदी सरकार ने श्वेत पत्र जारी किया है, उसको लेकर भी मायावती जी ने मोदी सरकार पर हमला बोला, जमकर कोसा है। जरा देखिए क्या कहा है। मायावती जी कह रही हैं कि चाहे भारतीय जनता पार्टी हो चाहे कांग्रेस पार्टी, एक दूसरे को गलत और जन विरोधी साबित करने का खेल ये लोग चुनाव के समय में अक्सर करते रहते हैं। ऐसी संकीर्ण राजनीति से देश और जनहित और जन कल्याण कैसे संभव है? कह रहे हैं कि ये इनकी कमियां गिनाएंगे, ये इनकी कमियां गिनाएंगे, लेकिन मेन मुद्दों पर बात नहीं होगी। उन्होंने कहा खासकर ऐसे समय जब करोड़ों लोग जबरदस्त महंगाई, गरीबी, बेरोजगारी, किसानों की बदहाली, ग्रामीण भारत की दुर्दशा आदि के तनावपूर्ण जीवन से लगातार त्रस्त हैं, जिससे देश हित भी प्रभावित है, सभी स्वार्थ को त्याग कर देश के अति चिंतनीय राष्ट्रीय समस्याओं पर संगठित प्रयास बहुत जरूरी है। तो दोस्तों मायावती जी लगातार बेरोजगारी, महंगाई, गरीबी का मुद्दा उठा रही हैं और जहां मोदी सरकार श्वेत पत्र जारी करके अपनी नीतियों का, अपनी उपलब्धियों का बखान कर रही है, वहीं पर मायावती जी ने मोदी सरकार को घेरा है। तो दोस्तों मोदी सरकार बुरी तरीके से इस समय घिर चुकी है। देखिए मोदी सरकार ने क्या कहा था, खुद मोदी ने संसद में खड़े होकर क्या कहा था? कहा था कि अब की बार 370 पार। बड़ा सवाल कि आखिर इन्हें कैसे पता चल जाता है कि 370 आएगा, 400 आएगा। ये बड़ा सवाल है, देश की जनता भी जानना चाहती है कि आखिर बीजेपी के लोग ये कैसे पता कर लेते हैं कि अब की बार 300 पार हो जाएगा, अब की बार 370 पार हो जाएगा, अब की बार 400 पार। डर तो साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। जयंत चौधरी इनके पाले में नहीं आ रहे थे तो इन्होंने भारत रत्न दे दिया। अब जाहिर तौर पर वो खुश होंगे।
चौधरी चरण सिंह को जिस तरीके से भारत रत्न दिया गया है, अब माना जा रहा है कि हो सकता है डील पक्की हो गई हो, फाइनल हो गई हो, लेकिन ऐलान अभी नहीं हुआ है। तो मोदी सरकार इस समय साम दाम दंड भेद की नीति अपना रही है। तो चौधरी चरण सिंह को जहां मोदी सरकार ने भारत रत्न देकर जयंत चौधरी को खुश कर दिया, वहीं अब इस बात को लेकर भी चर्चा तेज हो चुकी है कि कहीं मुलायम सिंह यादव को भी मोदी सरकार भारत रत्न न दे दे। जी हां दोस्तों, और ऐसा करेगी तो फिर जाहिर तौर पर अखिलेश यादव भी खुश हो जाएंगे, वो भी जयंत चौधरी की तरह भावनाओं में बह जाएंगे कि अब तो मोदी जी ने दिल जीत लिया, अब क्या रखा है, अब तो सब कुछ कर दिया मोदी जी ने। बड़ा सवाल, क्या भारत रत्न देने से सब कुछ ठीक हो जाएगा? क्या भारत रत्न देने से किसानों की समस्या खत्म हो जाएगी? गरीबी, बेरोजगारी, महंगाई खत्म हो जाएगी? मेन मुद्दों पर ध्यान देने के अलावा ये जो नेता हैं भारत रत्न मिलने पर फूले नहीं समा रहे हैं। अरे भारत रत्न दिया तो उसके पीछे मकसद समझना पड़ेगा कि क्यों दिया। जयंत चौधरी को भी समझना पड़ेगा कि चौधरी साहब को दिया है तो आपसे लेंगे भी, आपको गठबंधन में जाना पड़ेगा, और अगर नहीं जाएंगे तो अभी तो साम दाम मिला है, दंड भेद भी हो सकता है। तो दोस्तों कहा जा रहा है कि जयंत चौधरी एनडीए में जा रहे हैं, लेकिन अभी ऐलान नहीं हुआ, आपको बता देता हूं। तो बड़ा सवाल, क्या अब मुलायम सिंह यादव को भी मोदी सरकार भारत रत्न से नवाज देगी? कांशी राम को क्यों नहीं? यही तो बड़ा सवाल है। लोग कहते हैं भाई मायावती जी भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है। अरे अगर मायावती जी भारतीय जनता पार्टी की बी टीम होती तो मान्यवर जी को भी भारत रत्न कब का मिल जाता, लेकिन मान्यवर जी को भारत रत्न अभी तक नहीं मिला। जाहिर तौर पर दोनों पार्टियों की विचारधारा में जमीन आसमान का फर्क है। मैं बार बार कहता हूं कि बीएसपी की विचारधारा अंबेडकरवादी विचारधारा है और बीजेपी की विचारधारा हिंदुत्ववादी विचारधारा है। तो अगर कोई टक्कर दे सकता है इस समय हिंदुत्ववादी विचारधारा को तो वो है अंबेडकरवादी विचारधारा। देखिए भाई, आखिर में वही जीतेगा जो संविधान लोकतंत्र की बात करेगा, इसकी हिफाजत की बात करेगा। ठीक है, आज जैन चले जाएंगे, उनको सीटें मिल जाएंगी, मंत्री बन जाएंगे, राज्यसभा बन जाएंगे, आगे क्या, आगे आपकी राजनीति का क्या होगा? आप तो खुद कहते थे जैन साहब कि मोदी सरकार जिसे अपना साथी बनाती है वहां पर किसी को कोई तवज्जो नहीं दिया जाता। खैर, अब वक्त बदल गया है, अब चौधरी साहब को भी भारत रत्न मिल गया है। तो जनता पूछ रही है, क्या चौधरी साहब को भारत रत्न देने से किसानों की समस्या खत्म हो जाएगी? और बड़ा सवाल, आखिर मान्यवर जी को मोदी सरकार ने भारत रत्न क्यों नहीं दिया? अब मायावती जी ने सीधे तौर पर मांग कर दी है कि अब मान्यवर जी को भी भारत रत्न दिया जाए। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या मान्यवर जी को भी भारत रत्न मिलेगा?
आप इस पर क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर दीजिए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, सहयोग करिए, वीडियो को जन जन तक पहुंचाइए जिससे देश की जनता जागरूक हो। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय संविधान।